हलो दोस्तो ट्रेन लवर्ज जोती वेलकम बैक विद अ ब्रैंड न्यू वीडियो तो दोस्तो CLW यानी चित्तरंजन लोकोमोटीव वार्क्स ने गुड्स के लिए एक नया लोकोमोटीव बनाया है WAG9HH तो दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम इस नया लोकोमोटीव के बारे में दस ऐसा इंट्रेस्टिंग और इन्फरमेटिव फैक्स बताएंगे जो आप शायद नहीं जानते सो वीडियो काफी मज़ेदार है आप समझ सकते हो वीडियो को एक लाइक करिए और आपने अभी तक हमारे इस ट्रेन लबर्स फैमिली के हिस्सा नहीं बने है तो अभी उस लाल वाले सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके उसके बाजे में जो घंटा आए घंटे को दबा दीजिए और बन जाए हमारे इस ट्रेन लबर्स फैमिली का एक हिस्सा तो चलिए बिना पक्त न गभाए हम हमारे वीडियो को शुरू करते है नमबर वण 9000 होर्स पावर के इस लोकोमोटिव का नाम है WAG9HH नमबर टू इस लोकोमोटिव का RDSO द्वारा 100 किमी पार आवार स्पीट से चलने का जो ट्राइल होता है वो ट्राइल हो गया है और वो ट्राइल में ये लोकोमोटिव आसानी से पास हो गया है नमबर थ्री वैसे CLW यानी चितरंजन लोकोमोटिव वार्क्स का इस WAG9HH गुड्स लोकोमोटिव को बनाने का काम खतम हो गया था 21st December 2019 को और इसका EBD यानी Emergency Breaking Distance Oscillation ये सब टेस्टिंग भी RDSO द्वारा हो चुकी है RDSO means the Research Designs and Standards Organization एक संगस्ता है जो डेलोएस में बनी गई नए टेकनिक का परिक्षा लेती है और उने Approval देती है अब बस Committee of Railway Safety से रिपोर्ट आना बाकी है बस वो रिपोर्ट आ जाए तो बहुत जल्द हम इस लोकोमोटिव को ट्रकों पे हेवी लोड के साथ दौरते हुए देखेंगे नमबर फोर तो CLW ने WAG 9HH का दो मोडल बनाया है पहला मोडल का नमबर है 9001 इसमें लगया गया है मेधा प्रपल्शन सिस्टेम और इसको अलोट किया गया है गोमो को और दूसरा जो नंबर है उसका है 9002 इसमें लगाया गया है साइमेनस प्रोपल्शन सिस्टेम और इसको अलोट क्या गया है टाटा नगर को और दोस्तो इसका जो एक्सिलेशन है वो पहले बनाई गई गुट्स लोकोमोटीब वैग 9 और वैग 9H से भैतर होगी नंबर 5 तो दोस्तो इस डबलू एग 9H लोकोमोटीब का डबलू एग 9 के बाद जो दो लेटर है एच एच उनमें से पहला जो एच है वो डिनोट करता है हेवी एक्सेल लोड और दूसरा जो एच है वो डिनोट करता है हाई पावर रेटिंग नंबर 6 तो इस लोकोमोटीब के अंदर एक GPS टेकनलोजी को लगाया गया है जिसके मदद से लोकोमोटीब की रियल टाइम मोनिटरिंग की जा सकती है नंबर 7 इस लोकोमोटीब को सेंट्रल सर्वर के साथ कनेक्ट करने की बाते चल रही है जिससे फाइदा ये होगा की देश में अब कहीं भी बैटके अपना WAG9HH लोकोमोटीब इस बक्त कहां पे है इसको ट्रैक कर सकते है नंबर 8 तो दोस्तो इस लोकोमोटीब के अंदर एक open source intellectual software को लगया गया है इसके फाइदा ये होगा की रेलोस को इस बक्त किसी भी third party एवेंडर के पास depend होना नहीं पड़ेगा नंबर 9 इस लोकोमोटीब के अंदर black box नाम का एक data reader लगया गया है जो clue के जैसा काम करता है समझ लीजिए कि कुछ दिन बाद भगबान ना करे कोई हाथसा अगर हो जाता है तो इस data reader से read की गई data को as a clue use कर सकते है और investigation के लिए भी use कर सकते है और ये भी देखा जा सकता है कि आगे जाके मविश्य में ऐसी गल्दिया दुबाड़ा ना हो नंबर 10 तो दोस्तो इस लोकोमोटीब की traction motor, traction converter, transformer, boogie and car body इन पार्ट्स में कुछ changes या बदलाप लाए गये है जिसके मदद से ये वाग 9HH goods लोकोमोटीब हेवी से हेवी वेट को 100 km per hour की speed से खीचने में सफल होगा तो दोस्तो आज का ये वीडियो में यही पड़ी end करता हूँ और बहुत दिनों से एक important बात आपको कहना चाहता था आज कह देता हूँ कि मुझे आप subscribers में से बहुत सब्सक्राइबस की Instagram पर DM आते है कि भाई आपका जो पूरी वाला जो journey vlog है वो हमें बहुत पसंद आया आप उस टाइप का journey vlogs कीजिए हम वो देखना पसंद करेंगे दोस्तों उन लोगों में कहना चाहता हूँ जो नहीं जानते देखिए मैं पूरी जो गया था अपने family के साथ गया था अकेले नहीं गया था भाई लोग वह आप वीडियो पर देख चुके हो एंड में अभी एक स्टूडेंट हूँ सो जिस दिन मुझे जॉब मिलेगा और मुझे कुछ काम बगेरा करूंगा मतलब मुद्दे की बाते जिस दिन पैसा आएगा मेरे पास उस दिन से मेरे चैनल पे जर्णी ब्लॉक्स आना स्टार्ट हो जाएंगे यह मैं गैरांटी के साथ आपको कह सकता हूँ और दोस्तों जर्णी करना किसको पसंद नहीं आता सब को पसंदे एज रेल फैन मुझे भी बहुत पसंदे सो फिलहाल आज के लिए इतना ही आई होप आपको यह वीडियो बहुत पसंद आई है सो सच में पसंद आते हैं तो आप प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दे एंटर हमारे ट्रेन लवर्स फैमिली का हिस्सा बनना चाते है तो वह लाल बाला सब्सक्राइब बटन क्लिक करें के उसके बाजू में जो घंटा है घंटे को दबा दीजिए फ्रेंज के साथ शेयर कर दीजिए वीडियो को फेस्बुक इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो क अगरा डालता रहता हूँ तो मैं आपसे फिर से मिलूँगा किसी और एक दिन किसी और एक टॉपिक के साथ किसी और एक वीडियो पर तो तब तक के लिए अलवीदा गौद ब्लेस स्टे हैपी एंड टेक केर